हमारे मित्र है जो हमारा व्लॉग देखते हैं आपका नाम क्या है तो यहां पर नवा गाउं धंतरी गंग्रेल बांद छे कली मुटा है कावारद पांसा से बन कर दे है कि दोड़ती वाली प्राइज इसका यह पहुंच गई कि रिसोर्ड में अंटर कर सकते हैं कितना खुब्सूरा सा यहां पर रिसोर्ड बन एक व्लॉग श्रॉल पर फिर शाब सभी का स्वागात है गाइस तो अभी हम है धंतरी पे और अभी हम निकाल गंग्रेल देम के लिए मांसुन का समय है तो देखते हैं का सा महौल है और तो नास्ता पानी करने के लिए कुनार भाई के साथ पे आए हुए हैं तो यहां से अपने को राइट लेना है लेट जाते हैं तो अपन निकल जाएंगे कुरूद सिटी धंतरी का फेमस है रायपूर के लिए यहां पे अपने को रूपना पड़ेगा कुछ देर और हम लोग ज से अपना जगदलपूर जब भी जाना होता है तो यही वाली रूपी लेके जाएगी आप लोगो को और दूसरा है बालोद वाली वह बालोद होते वी आप जा सकते हैं दली राजर होते हुए गाइस तो यहीं से अपने को लेट लेना है सीदा जाएंगे तो बस्तर निकल और ओना कुना आपको पता होगा, ओना कुना सीधा जा सकते हैं, यहां से भी जा सकते हैं, तो यहां से वही लगबग 11 किलमेटर की धूरी पर है, गंगरेल डेम, और ट्राफिक रहता है, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं गुमने फिलने के लिए, गिलाई माता भी इसी रो अच्छी माता भार्षन करना है, तो यहां से आप जा सकते हो, सीधा ही सीधा है, और यह चौक है, और यह लेकर जाएगी सीधा आपको गंगरेल डेम के लिए, यह हमारे मित्र है, जो हमारा व्लोग देखते हैं, आपका नाम क्या है? जितेंद्र, जीतू, अच्छा लोग परिया, रुदरी, बहराज, एक किलिमेटर है, कौन सा भाई? अंगार मोती, आठ किलिमेटर है, पर बोर्ड पर मैंसा है, भाई साथ, तो यहां रुदरी, एक किलिमेटर है, रुदरी भी जाने है, और वहां का भी व्लॉक सूट करने है, देखते हैं, गंगरेल लेम के बा पना रखा इतने धूर में, और यहां पर नवा गाओं, धंतरी, गंगरेल बान, छे के लिए मुटा रहे, यहां डारेक्शन दिया हुआ है, हौई आरिधा तो गेट खोला है नहीं है, मैं सोचा खूला होगा गेट, बारिस उतना हुआ भी नहीं है, गैस तो अभी हम आ सेड में है, 14 गेट, फिछले साल जब आया था, तो गेट खुल चुका था, तो यहां पर लबा अलब पानी भरवा था, लबा अलब और काफी सारे लोग थे, जो यहां से निहार रहे थे, उपर से जाने को तो मिलता नहीं है, जब हम छोटे थे, पिक्निक मनाने के लिए हम सेड जाने को मिलता ही नहीं है, तो अभी मैं हम लगों को गेट दिखला देता हूं, उसके बद फिर अपन दूसरे चोर पर चलेंगे, वहां से ना जारा दिखाएंगे, क्योंकि वहां पर मीनी गोवा है, 36 गड़ का, गेट अगर ओपन होते ना पानी छोड़ता तो और ही यहां पर लोगों की संख्या भी देखनों को मिलती अभी तो हम दोनों के लाव यहां तीसरा कोई भी नहीं है, तम सान्त सा है, जो पानी ज्यादा हो जाएगा तो गेट को खोला जाएगा, 14 मैं से एक दो गेटी खोल तो यह आ गए हैं भाई, सहाब हम दूसरे चोर पे, य दिखा हुआ है, अंगार मोती राइट सेड में है, यह डेम जाने के लिए रास्ता, यू पॉइंट, तो यहां से जा सकते हैं, लेकिन, यही मेर, पांस साल से बंद है, आर्क जो रही से तिन बंद हो के पार्क वार्क सब, तो यह इला, काबर पांस साल से बंद कर दे है, अच्छा, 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 कुद कुदार गरी से, तो यहां से अपन जा सकते हैं, मीनी गोवा के लिए, आओ, सही बात है का, देखो, पहले हम लोग इदरी आते थे, ओहो, पानी रे, पानी बाबा, अभी पानी बहुत कम हो गया है, वाके में, बारिस तो हुआ ही नह तो हम लोग इदर अंदर अंदर से जा रहे हैं, देखते हैं, गाड़े कहां तक जाएगी हमारी, क्योंकि इस से आना थोड़ सा प्रतिबंदित है, हम लोग तो जैसे तरसे आ गए, आप लोगो को आने नहीं मिलेगा, यह ध्यान में रखिएगा, भाद दे रहे, यह यह है, कोटेज बना हुआ है, आप लगो को पुरा घूम घूम के दिखाएंगे यहां का नजारा, और यह जो दीख रहे ना टीना, यहां का केंटिंग है, केंटिंग, देखते हैं, चालू में की नहीं है, भाई, फिछले बार तो आया था तो बन था, और यह देखो, आलि तो देखो, हमारी भाईक यहां पर खड़ी है, लोगों को पैदाली आना पड़ेगा, पीक्छे साइड में रिसॉर्ट बने हुए है, जाते समय आप लोगों को मैं यहां का रिसॉर्ट भी दिखा दूँगा, हम अभी आ चुके हैं, 36 गड़ का मीनी गोवा, हा जाता है, ल स्वा हो जाता है, टिकट का रेड़ बताना अंजी नहीं लगता कि सहीं रहे है, अंगार मोती तो उसका मैं अलग से व्लोग सूट करूँगा, काफी अच्छा है यार लेकिन वही दिक्कत है ना, जैसे कि मैं आप लगों को पता है, अंकल से पूछ के, वहां पे मैं अंकल स दूसरा हैगा, वहां जाने की कोशिस करेगा, फिलाल यहां का जो नजारे हैं, वह आप लोगों को मैं दिखला देता हूँ, यहां पर देखिए इतने सारे फैमिली आई हुई है, बस इतनी लोग दीख रहे हैं, जितने हैं, आप लोगों को मैं दिखला रहा हूँ, बाकी और कोई नहीं है, यह आगे सेड में हो रहा भाई बोटिंग, टिकेट काउंटर तुम्हें अफ्लेकों को बतला दिया, वहाँ पे टिकेट करीदो और यहाँ पे बोटिंग करो, सन्नाटा पसरा हुआ है, मीनी गोवा भाई, मोहाली नहीं है यहाँ पे, वहाँ पे गेट है, जो यहाँ से नजारा दिखाएंगे गेट का, जार देखें, लबाल पानी बरा हुआ है, उस सेड में पानी था ही नहीं, एक बोटिंग चलो तो मजब यह था दिखलाने में, बाकि पानी की जो लहरे हैं, वाव, एक नंबर, वान सो रुपर से स्टार्टिंग है, लौग य गेट, यह देखो, गेट, जिके उपर से अपन जाते थे, पिक्निक मनाने के लिए, यह वह इस्थान है, जहां पे हम लोग पिक्निक मनाते थे, किसी जमाने में, आज के समय में तो जाना बंद है, यहां पे हाई-पाई रेट है, आज सर बता रहे हैं, बोटिंग क्योंकि लोग ही नहीं है ना तो आप इसे ही वसूलेंगे, इन लोग ज्यादा रहते हैं, तो क्या है, सेरिंग हो जाता है, यहां पे कोई गुणजाईस ही नहीं है, आपको पूरा बोट गुप करना पड़ किता है यह प्राइज इसका, अचा यहां पे लिखा हुआ है किया, यहां पे पाने की जो लाए रहे हैं, इस स्टेट में कुछ जाता है, यह देखो, तो यहां पे कुछ फैमिली गए हुए हैं, बोटिंग आन उठाने के लिए, बहुत नहींगा है बाई, यहां पी वाला दिन चालो हो गया है, रेमली वाले लोग गए हुए हैं, इन्जॉय करने के लिए, रेड जादा नितवपन भी करते हैं, यहां बोटिंग वागरा, बस्तर में अगर बारे जादा होगा ना, तो यहां पे पानी का सोत्र बढ़ जाएगा, क्योंकि वहीं से जोड़ा बढ़ रहे हैं, इसड़ में क्या लहरे कुछ जादा है, और यह पत्थर देख रहे हैं, बिच्चू बहुत पया जाता है, पत्थर अटाओगे, कोई नो कोई बिच्चू दीखी जाएगा, छोटा मोटा, वाओ, यहां पे बैठ के नाजारे का लूप उठाओ, काफी यह गोम फिर के किते दिर में आता है, लग बग, 25 मिनट लग गए हैं अपने को, गोम के मस्त ले के आए हुए भाई साब पूरे फैमली को, यह पांस लोग रहते तो 100 रुप देके अपन कल लेते भाई, पांस वाला, ओ हाई, वीडियो ले रहा हूं करके यहां फिला रहा ह यह पहुँच गई हुआ है, आलिसान रिसॉर्ट है भाई, मन तो करता है, एक रातरी विसराम करने का, कभी मौका मिलेगा तो रातरी विसराम करेंगे, इस आज का व्लोग मैं यहीं पेंड करेंगे, यह वीडियो आपको पसंद आया, वागा मैं जानता हूं कि उतना कुछ महाल नहीं है, फिर महाल नहीं है, जब महाल बनेगा तब फिर से आएग के यहां का व्लोग सूट करने के लिए, फिलाल यह वीडियो मैं यहीं पेंड करेंगे,